नमस्कार, स्वागत है आप सभी दर्शकों का जन जागलिट चैनल पर आपका अपना न्यूस चैनल सच के साथ उतर प्रदेश के धदोही जन पत्मे नगर पंचायत ज्यानपुर में जिलादिकारी आरेका अखोरी ने फुटपात से दुकान हटाने का निर्देश अधिशासी अधिकारी को दिया है खबर भदोही संबाद दाता एक फारू की द्वारा की गई रपोर्ट अधिक्रमर भियान को लेकर फुटपात दुकानदारों के हित को देखते हुए उत्तर प्रदेश उद्योग व्यापार मंडल प्रतिनिधी ज्यानपुर के नगर अध्यक्षरंजीत कुमार गुपता की अगुवाई में मंगलवार को शाम चार बजे अधिशासी अधिकारी संग बैठक कर समस्याओं के निदान के बारे में विचार व्यत किये और दुकान के लिए स्थान आवंचिन की मांगी से बुलाने पर व्यापार मंडल की मीटिंग रखी गई जिसमें अतिकरमण को लेकर व्यापार मंडल से यह साब की बात हुई जिसमें हम लोगों ने सुझाओ दिया कि जब तक यानपुर नगर में वेंडिंग जोन का चैन नहीं हो जाता तब तक व्यापारियों को अतिकरमण के नाम पर हटाये नजाए उन्हें अपने जीविका चलाने के लिए अस्थान कहीं कहीं दे कर रहने दिया जाए उसके बाद जब तक वेंडिंग जोन इस्तापित हो जाए तो फिर उनको वहां पर शिप्ट किया जाए और हमने भी व्यापारियों से अनूत किया है कि वह अपनी दुखानें पट्री की किकदम किनारे लगाए उनकी वज़य से कहीं पर वियाताइद में आने जाने में दिझकत और पर आफरा नहां को फाई मता कि लिए ही उसमाराशन से बात कि जाएगी और अगर संबह हो सकेगा तो इसको वेंडेंदिंग जन बनाने के लिए प्रयास कि अतिक्रमण हटाने के लिए आज ब्यापार भाई ब्यापार बंदूंगों को उलाया गया है इसके पहले दी एक बार बैठक होई थी कि उसमें मैं उबस्तित नहीं हो पाया था तो आज यह चर्चा हुई है कि हम लोग जादा से जादा सड़क को खाली और जिनकी दुकाने अस्थाई है पर्मानेंट है वो अपने दुकान के सामने अर्था साइट पट्री पर अपने दुकान की वस्तुएं ना रखे और जिन्होंने सीड़ी चज्जा चबूतरा बना लिया है वो अपना स्वैम तोड़ ले अन्यथा है हम लोग जब भी निक लेंगे इसके खिलाब करवाई है तो उन सब को हम लोग तोड़कर उनसे जुर्माना लेंगे